तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि F नाम के जातक एवं U नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक ज्ञान के कारक माने जाते हैं, क्योंकि इस नाम के जातक के ऊपर में गुरु बृहस्पति का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है एवं गुरु बृहस्पति के प्रभाव के कारण इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा ज्ञानी होते हैं। इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा उदारवादी एवं आदर्शवादी होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं एवं इस नाम के लोगों को देशाटन करना, घूमना फिरना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। मित्रों, इस नाम के लोगों का स्वभाव बहुत ज़्यादा हंसमुख होता है एवं इसके अलावा इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा धार्मिक होते हैं। मित्रों, धार्मिक होने के अलावा इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक हमेशा अपने जीवन में फैशन की चाह बहुत ज़्यादा रखने वाले होते हैं एवं इसके अलावा इस नाम के दोनों जातक अपने दाम्पत्य जीवन में, अपने वैवाहिक जीवन में अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ज़्यादा ईमानदार एवं वफादार होते हैं। एवं इसके अलावा इस नाम के जातक बहुत ज़्यादा प्रभावी, चमकदार एवं अपने आने वाले कल के लिए बहुत ज़्यादा आशावादी होते हैं। मित्रों, इस नाम के लोगों को अपने आने वाले समय से बहुत ज़्यादा उम्मीद होती है। मित्रों, इस नाम के लोगों को अपने जीवन में हमेशा स्वतंत्र होना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। इस नाम के जातक किसी के अंदर बंध कर रहना, किसी के अंदर काम करना पसंद नहीं करते हैं। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं एवं इस प्रवृत्ति के होने के कारण इस नाम के दोनों लोगों को हमेशा अपने जीवन में कुछ नया जानने की लालसा हमेशा बनी होती है। मित्रों, F नाम के जातक एवं U नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन, इनके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।